उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो छोटा राज्य है, सीटें भी यहाँ पर कम हैं और पहले ही फेज़ में यहाँ चुनाव होने वाला है।
जो उत्तराखंड के जो मौजूद सवाल हैं, स्वास्थ्य का सवाल है, रोजगार का सवाल है, शिक्षा का सवाल है, इस पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरीके से नाकाम रही है। और मुझे लगता नहीं है कि लोग वोट करते हुए अपने जीवन से जुड़े हुए मुद्दों के मुकाबले जो एक कम्युनिटी, जो मुस्लिम कम्युनिटी को एक दुश्मन के रूप में जो प्रस्तुत कर दिया है BJP का, जो सबसे बड़ा जो काम रहा है कि उसने एक नकली दुश्मन मुसलमानों के रूप में जनता के सामने खड़ा कर दिया है।
केंद्र सरकार या पिछले पाँच वर्षों में राज्य सरकार ऐसी कुछ भी नीति लेकर नहीं आ पाई है, ऐसा कुछ भी मॉडल लेके नहीं आ पाई है कि जिससे एक भरोसा जमता हो।
मैं इसी में आपसे सवाल जोड़ देती हूँ, ये नज़ूल की जो ज़मीन है, ये बड़ा राष्ट्रीय स्तर पर ये मुद्दा उठा, ये कैसी ज़मीन है? क्या ये सिर्फ मुस्लिम समुदाय के लोगों के पास ही है जिसको वापस मांगा जा रहा है कि ये सरकारी ज़मीन थी, अब इस पे जो है मंदिर, मस्जिद और मदरसे बने हुए हैं, उनको तोड़ दिया जाएगा? ये है क्या चीज़ आखिर?
जो सत्ता पार्टी है उसका प्री नेरेटिव है। ये जहाँ भी काम करते हैं वो यही इसी नेरेटिव से स्टार्ट करके करते हैं कि ये लोग बाहरी हैं या बाहर से आए हैं।
केंद्र सरकार ने अग्निवीर योजना को लाया, उसने यहाँ के नौजवानों के सपनों को तोड़ा।
नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Arfa Khanum Sherwani. The Wire पर आप लोकसभा चुनाव का कवरेज देख रहे हैं। पहले चरण के मतदान में अब कुछ ही घंटे का वक्त बाकी है और उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो छोटा राज्य है, सीटें भी यहाँ पर कम हैं और पहले ही फेज़ में यहाँ चुनाव होने वाला है। हम उत्तर प्रदेश छोड़कर उत्तराखंड यहाँ पर यहाँ पता लगाने इसलिए आए हैं क्योंकि सबकी नज़र रहती है बड़े राज्यों पर जहाँ ज़्यादा लोकसभा सीटें हैं, लेकिन इसी दौरान उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो कि देश के पूरे नक्शे पर इसलिए छा गया, कोई अच्छे कारणों से नहीं, बल्कि ऐसे कारणों से कि हिंदुत्व की एक नई प्रयोगशाला के तौर पर उत्तराखंड को देखा गया और एक तरह का कंपेटिटिव कम्युनलिज्म या फिर सांप्रदायिकता की प्रतिस्पर्धा के तौर पर यहाँ के मुख्यमंत्री कभी योगी आदित्यनाथ से तो कभी हेमंत बिस्व शर्मा से यहाँ कॉम्पीट करते हुए नजर आए कि कितना जुल्म यहाँ अल्पसंख्यकों पे, मुसलमानों पे ढाया जा सकता है और उसके ज़रिए उन्हें इस्तेमाल करके यहाँ जो बड़े विकास के जो समस्याएं हैं, जो बड़े सवाल हैं, जो इतनी बड़ी आबादी के लिए मुंह बाए खड़े हैं, उनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। 2014 और 19 दोनों में हमने देखा इन पांचों सीटों पर BJP का कब्जा रहा। इस बार कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिस पर आम जनता वोट डाल रही है? पहला सवाल यह है। दूसरा ही सवाल यह है कि क्या इस बार भी पहला जो रिकॉर्ड है पिछले एक दशक का वो रिपीट किया जाएगा या कुछ ऐसा है जो अपोजिशन के भी यहाँ हाथ लग सकता है? क्या कुछ सीटें यहाँ टूट सकती हैं? हमारे साथ यहाँ डिस्कशन में इस तरह के लोग हैं जिनका जो यहाँ की सामाजिक नब्ज़ है उस पर उनका हाथ है। एक अरसे से यहीं के रिहायशी हैं वो लोग जो समाज के साथ जिनका बहुत ही करीबी रिश्ता है, मुद्दों के साथ भी प्रगतिशील मानसिकता के लोग हैं। ये तो कम से कम वायर पर इतनी गारंटी तो मैं दे सकती हूँ कि जिन लोगों को बुलाया जाता है पैनलिस्ट के तौर पर, हम ये उम्मीद करते हैं कि वो लोकतांत्रिक और प्रगतिशील विचारों वाले लोग होंगे। मेरे साथ Munish Kumar जी मौजूद हैं जो कि सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, Samajwadi Lokmanch से जुड़े हुए हैं।
Ajay Kumar है मेरे साथ, sadbhavna Samiti से हैं, Dr Kailash Pandey हैं यहाँ CPI (ML) से हैं, इस्लाम हुसैन साहब हैं, पत्रकार हैं, जाने माने गांधीयन हैं, हल्द्वानी की एक बड़ी पहचान माने जाते हैं वो, और इसके अलावा KK Bohra जी हैं, ट्रेड यूनियन से और मजदूर संगठनों से जुड़े हुए हैं। यहाँ जितने पैनलिस्ट बैठे हैं उनकी अपनी राय हो सकती है, उनकी अपने राजनीतिक विचार हो सकते हैं, राजनीतिक पसंद भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर हमने इस तरह के लोगों को बुलाया है जो सोचने समझने वाले लोग हैं, उनके राजनीतिक विचार और पसंद के इतर। सबसे पहले मनीष जी, मैं आपके साथ अगर शुरुआत करूं तो सबसे पहले मुझे ये बताइए कि पिछले पाँच साल या मैं कहूँ दस साल जो भाजपा की सरकार रही है, जो जिस तरह से मैं देख रही हूँ कि लगातार लोकसभा में जीते हैं वो, उससे किस तरह का बदलाव आपने देखा है?
जो उत्तराखंड के जो मौजूद सवाल हैं, स्वास्थ्य का सवाल है, रोजगार का सवाल है, शिक्षा का सवाल है, इस पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरीके से नाकाम रही है। और पिछले बजट में जो मोदी सरकार ने 10 लाख करोड़ रुपए का जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर जो बजट की घोषणा की है, और उसके चलते जो उत्तराखंड के अंदर जो सड़कों का जो पूरा का पूरा ऑल वेदर रोड बनाने का मामला है और सड़कों को चौड़ा करने का मामला है, उसने भारी विध्वंस उत्तराखंड के अंदर मचाया है। और जो लोग सड़क के किनारे रोज़गार कर रहे थे, दुकानें चला रहे थे, उनकी दुकानें तोड़ी गई हैं और पर्यावरण को भारी नुकसान पहुंचाया गया है। लेकिन इन सारे सवालों से जनता को ध्यान भटकाने के लिए पिछले साल अप्रैल में यहाँ का जो मुख्यमंत्री है धामी, वो कहता है कि उत्तराखंड में लैंड जिहाद है। और जैसे ही वो लैंड जिहाद का बात कहनी शुरू करता है तो उत्तराखंड में एक पोलराइजेशन हमको दिखाई देता है। और उस पोलराइजेशन के चलते हम लोग ये देखते हैं कि जो मुस्लिम धर्म स्थल हैं उनके ऊपर बुलडोजर चलाने शुरू किए जाते हैं और तीन हज़ार से ज़्यादा उनकी मज़ारें, उनके मदरसे, उनके मस्जिद, धर्म स्थल, उनको तोड़ने की पूरी की पूरी कार्रवाई की जाती है। और जब कुछ लोग पिटीशन लेकर के हाई कोर्ट में जाते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो हाई कोर्ट जो है उस पिटीशन को सुनने की जगह उल्टा उस पिटीशनर पर जुर्माना लगा देती है। तो उत्तराखंड में यदि इन चुनाव की हम लोग बात करें तो जो जनता के सवाल हैं बहुत मौजूद सवाल हैं और जनता आज बहुत परेशान है। आज उत्तराखंड की हम लोग बात करें तो यहाँ अठारह सौ गाँव भूता गाँव हो गए हैं और उत्तर भाजपा सरकार ने पलायन रोकने के लिए एक पलायन आयोग बनाया है। उसने इस बात को कहा है कि उत्तराखंड से दो सौ लोग प्रतिदिन पहाड़ से प्लेन की तरफ पलायन कर रहे हैं और भारतीय जनता की पार्टी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार रोज़गार के सवाल पर, शिक्षा के सवाल पर, स्वास्थ्य के सवाल पर, लोगों को अच्छा जीवन देने के सवाल पर और पर्यावरण को बचाने के सवाल पर बिल्कुल नाकाम साबित हुई है। लेकिन उसका जो अपना मुद्दा है, हर हर मोदी, घर घर मोदी, और 22 जनवरी को जो राम जन्म भूमि पर जो शिलान्यास के मंदिर का उद्घाटन किया गया, उसमें पूरा उत्तराखंड को उन्माद में डुबा दिया गया। तो इस चुनाव के अंदर जो जनता के मुद्दे हैं उनके मुकाबले जो उनके जीवन के मुद्दे हैं उनके मुकाबले धार्मिक मुद्दे ही हावी होते हुए हमको दिखाई दे रहे हैं। और मुझे लगता नहीं है कि लोग वोट करते हुए अपने जीवन से जुड़े हुए मुद्दों के मुकाबले जो एक कम्युनिटी, जो मुस्लिम कम्युनिटी को एक दुश्मन के रूप में जो प्रस्तुत कर दिया है BJP का, जो सबसे बड़ा जो काम रहा है कि उसने एक नकली दुश्मन मुसलमानों के रूप में जनता के सामने खड़ा कर दिया है, तो वो आज भी हम देख रहे हैं कि समाज के अंदर कहीं ना कहीं हावी है। और ये सारे जो सवाल हैं ये बहुत अभी जिन पर बहुत ज़्यादा बात होने की ज़रूरत है।
Ajay Kumar ji, मुझे बताइए कि जिस तरह से बता रहे हैं फिलहाल मुनीश जी ये तमाम मुद्दों को, क्या जनता देख नहीं पा रही है ये बात कि पूरा जो एक अलग राज्य का निर्माण होना, क्रिएशन होना, उसकी वजह यही थी कि पहाड़ी लोगों को इंसाफ मिल सके। एक छोटा राज्य है तो उसका प्रशासनिक तरीका भी बेहतर होगा, अच्छे तरीके से एडमिनिस्टर्ड हो पाएगा। इस सबको हटाकर 2014 और 19 वो तो कहेंगे कि हमारी तो नीतियाँ काम आ रही हैं, अगर हम वो कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल एक एनिमी, एक दुश्मन तैयार भी किया जा रहा है, तो फिर इसके लिए तो फ़ायदेमंद है उनके लिए।
देखिए, उत्तराखंड को अगर देखें तो इसमें दो तरह का टेरेन है, एक तो बिल्कुल पर्वतीय क्षेत्र है और एक मैदानी क्षेत्र है, और दोनों जगह अलग-अलग तरह की बातें हैं। अगर पर्वतीय क्षेत्रों की बात करें तो अभी रिसेंट जो दो तीन बातें हैं कि जोशीमठ का मसला हम सब ने देखा सुना, वहाँ काफ़ी बड़े पैमाने पर दरार आई और कई घर घरों में दरार आई और लोग अपने घरों से बेघर हुए और उसको लेकर वहाँ की जनता लड़ी। और उसके बाद सरकार ने चार पांच अलग-अलग तरह की कमेटियाँ उसके लिए बनाई, लेकिन उन कमेटियों ने क्या रिपोर्ट दी, उसमें क्या बात हुई, वो आज तक जनता के सामने नहीं आया। और जिस तरह से उस मसले को हल किया जाना था उस तरह से उसको हल करने की बात ही नहीं हुई। और वहाँ की जनता जो इस बात को लेके काफ़ी आंदोलित भी रही, उस जनता के ऊपर अलग-अलग तरह के टैग लगाए गए, कभी उनको माओवादी कहा गया या कभी कुछ और उनके लिए कहा गया। दूसरा, हम पहाड़ों में देख रहे हैं लंबे समय से जो मानव वन्यजीव संघर्ष की बात है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। खेती कई इलाकों में लगभग चौपट हो गई है इसकी वजह से, और दूसरा लोगों की जान भी अब खतरे में है। और सरकारें इसके विषय में पिछले दस वर्षों में, चाहे हम केंद्र सरकार की नीति को देखें या यहाँ की राज्य सरकार की नीति को देखें, वो इन ज़मीनी मुद्दों पर बात करने को तैयार नहीं है। पर्वतीय क्षेत्रों में देखें तो स्वास्थ्य और शिक्षा दो ऐसे विषय हैं जिनको लेकर लोग वहाँ रुक भी सकते हैं और उनके न होने पे लोग उन इलाकों को छोड़ भी रहे हैं। लेकिन पिछले दस वर्षों में केंद्र सरकार या पिछले पाँच वर्षों में राज्य सरकार ऐसी कुछ भी नीति लेकर नहीं आ पाई है, ऐसा कुछ भी मॉडल लेके नहीं आ पाई है कि जिससे एक भरोसा जमता हो कि हाँ ये एक बात हो रही है और इसको लेकर पहाड़ों में रहा जा सकता है। तो ये जो एक बड़ी भारी समस्या है कि मूलभूत मुद्दों से लोगों का ध्यान हटा देना। अब पहाड़ों में आप देखिए, अभी पिछले दिनों पुरोला में जो हुआ, वहाँ के गिनती के कुछ मुस्लिम परिवार जो रहते थे उनके ऊपर एक खतरा पैदा हो गया और उनको वहाँ छोड़ने के लिए मजबूर किया गया पुरोला में। और पुरोला ही नहीं, अभी धारचूला में पिछले दिनों हम लोगों ने देखा, वहाँ के व्यापार मंडल ने तक उन मुस्लिम दुकानदारों को जो पीढ़ियों से वहाँ रह रहे थे, उनको अपने व्यापार मंडल की सदस्यता से बेदखल कर दिया। तो इस तरह से जो बेसिक मुद्दे हैं, जो शिक्षा का मुद्दा है, स्वास्थ्य का मुद्दा है, आजीविका का मुद्दा है, या पर्वतीय क्षेत्र में जो पर्व, जो पर्यावरणीय विषय हैं, उससे लोगों का ध्यान हटाइए और हिंदू मुस्लिम या जिस तरह का ध्रुवीकरण BJP के एजेंडा में है वो ध्रुवीकरण खड़ा कीजिए और उसके साए में सब चीज़ों को आप ढक दीजिए। इस तरह की नीति चल रही है।
इसका किरदार क्या है, ये समझने वाली बात है कि आखिर इसको काउंटर कैसे किया जाए। कितना अपने आप में चौंकाने वाली बात है कि हम बात एक दो गांव की नहीं कर रहे हैं, करीब 1800 2000 गांव ऐसे हैं जिनको भूतहा या घोस्ट विलेजेस कहा जा रहा है कि वहाँ लोग नहीं हैं। आप बता रहे हैं 200 लोग रोज़ छोड़ रहे हैं, यानी कि पूरा जो इस राज्य को अलग करने का जो पूरा कॉन्सेप्ट था, पूरा ऑब्जेक्टिव था, वही ख़त्म हो रहा है। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ रामदेव जैसे लोग भी हैं जिनको ज़मीन और तमाम तरह की सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं, अपने बड़े बड़े अंपायर खड़े कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट उन्हें सज़ा दे रही है, लेकिन उसके बावजूद एक तरह से मैं कहूँ कि यहाँ एक वो धरती है जिसे देवों की धरती कहा गया, लेकिन यहाँ जितना मुस्लिम प्रोसिक्यूशन हो रहा है, मैं तो कहती हूँ हिंदू प्रोसिक्यूशन भी हो रहा है, हिंदू कहाँ खुश है। तो ये कैसे, इसको आम लोगों का जो रिएक्शन है उसे आप किस तरह समझते हैं, एक ऐसे यहाँ के बाशिंदे होने के नाते कि एक बिल्कुल पीसफुल, एक शांतिपूर्ण ये धरती रही, इसको कैसे उन्माद और इतना नफरत और इतनी हिंसा कैसे ये पैदा कर पा रहे हैं लोगों के बीच में?
देखिए, जब भाजपा की सरकार बन रही थी तो उस समय कहा गया कि डबल इंजन की सरकार बनेगी तो डबल विकास होगा, लेकिन हम देख रहे हैं कि जो डबल इंजन की सरकार है वो डबल तबाही का सबब बनी है। और अतिक्रमण हटाओ अभियान जिसकी चर्चा भी साथियों ने की भी, वो सरकारी अतिक्रमण हटाओ अभियान हमने देखा कि मुख्यमंत्री जी ने कहा कि लैंड जिहाद हो गया, लेकिन उसमें एक खास बात देखने वाली है कि अतिक्रमण हटाओ अभियान का जो बुलडोजर है शुरुआत अल्पसंख्यकों से करता है, लेकिन वो बुलडोजर तमाम गरीबों पे चलता है। और हमने यहाँ देखा शुरुआत उसकी चाहे वनभूलपुरा से हुई, मज़ारों से हुई, लेकिन उसके बाद बागजाला से लेकर के तमाम ऐसे इलाकों में जहाँ लोग रोज़गार कर रहे थे उनके ऊपर वो चलता है। तो ये एक माहौल बना है और ये माहौल बन रहा है, पर लेकिन एक बात हमको समझने की ज़रूरत है कि इस राज्य के भीतर ये भी हुआ है कि पिछले कुछ समय से जिस तरह से रोज़गार का सवाल एक बड़ा सवाल बना है, चाहे अग्निवीर में भर्ती वाला सवाल बड़ा सवाल बना है, और यहाँ राज्य के भीतर जो तमाम पद खाली हैं उन पदों पर जब भर्ती हुई तो यूके ट्रिपल एस सी से लेकर के विधानसभा तक, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी से लेकर तमाम जगहों पे जो भर्ती हुई उसमें बड़े बड़े घोटाले आए और उन घोटालों में हमने देखा कि कई जो भर्ती के पेपर हैं वो लीक हो गए और उन भर्ती पे, पेपर के लीक में अधिकांश उसमें BJP के नेताओं के नाम आए और वो BJP के नेताओं के नाम आए तो सबने देखा। तो ये एक सवाल, बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है, रोजगार का सवाल बड़ा सवाल यहाँ है। और ये अतिक्रमण के नाम पर जो तमाम तरह के जो लोग हैं जो सालों से बसे हुए हैं, चाहे वो खत्तों में, वन गाँवों में रह रहे हैं लोग, उसके अलावा शहरों में रह रहे हैं, नजूल ज़मीन है, उनकी ज़मीन के मालिकाने का सवाल ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि जिस तरह से अतिक्रमण हटाओ के नाम पे गरीबों पे बुलडोजर चला है उसका जवाब ज़रूर इस बार विधान ये लोकसभा चुनाव है उसमें लोग देने जा रहे हैं।
मैं इसी में आपसे सवाल जोड़ देती हूँ, ये नज़ूल की जो ज़मीन है, ये बड़ा राष्ट्रीय स्तर पर ये मुद्दा उठा, ये कैसी ज़मीन है? क्या ये सिर्फ मुस्लिम समुदाय के लोगों के पास ही है जिसको वापस मांगा जा रहा है कि ये सरकारी ज़मीन थी, अब इस पे जो है मंदिर, मस्जिद और मदरसे बने हुए हैं उनको तोड़ दिया जाएगा, ये है क्या चीज़ आखिर?
देखिए, आपका बहुत बढ़िया ही सवाल है। नजूल की ज़मीन हल्द्वानी के भीतर ही हम देखें तो न सिर्फ जो मुस्लिम इलाके हैं उनमें नजूल की ज़मीन है, बल्कि जो बाकी हल्द्वानी है जिसमें बहुसंख्यक आबादी है, हिंदू आबादी है, वहाँ भी नजूल की ज़मीन है और बड़ा हिस्सा ऐसा है न सिर्फ हल्द्वानी में बल्कि रुद्रपुर में, लालकुआं में, देहरादून में। देहरादून में ही 143 से ज़्यादा मलिन बस्तियाँ हैं वो अधिकांश। और अगर नजूल की ज़मीन से आप अगर हटाना हटाना शुरू करेंगे पूरे राज्य के भीतर तो मुझे तो लगता है लगभग सत्तर फीसदी आबादी नजूल ज़मीन, वर्ग चार की ज़मीन, वन भूमि पे, पट्टे की ज़मीन पे रह रही है, है ना। और वो सारे के सारे इस बात की मांग कर रहे हैं हमको उस ज़मीन का मालिकाना अधिकार दिया जाए। और ये कोई एक दो साल से नहीं रह रहे हैं, कई कई लोग तो 1950 से रह रहे हैं, 40-50 साल से ज़्यादा तीन चार पाँच छः दशक से लोग रह रहे हैं, है ना। वो वहाँ के वोटर हैं, वार्ड के वार्ड का चुनाव वो करते हैं, वार्ड मेंबर चुनते हैं, नगर पालिका नगर निगम के अध्यक्षों को चुनते हैं, चेयरमैन को चुनते हैं, विधानसभा में वोट देते हैं, उनके राशन कार्ड हैं, तमाम सब कुछ है। लेकिन उसके बावजूद सरकार, और इस आप देखिए कि बाजपुर में 20 गांवों को अचानक से इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि नहीं साहब ये ज़मीन का आपका मालिकाना अधिकार नहीं है, जबकि वो लंबे समय से वो कृषि भूमि है उसका कर दे रहे हैं। तो ये चौतरफा पूरे देश में भी हो रहा है जो बुलडोजर राज है। और हमारे राज्य में उत्तराखंड में चूंकि यहाँ की जो ज़मीन है वो ज़मीन हम जानते हैं कि बेशकीमती ज़मीन है, उस ज़मीन को कैसे दिया जाए। रामनगर में हमने देखा कि कोसी के किनारे तमाम जो गांव हैं, नया गांव उसमें है, पुछड़ी है, कालू सिद्ध है, इन तमाम जगहों में क्योंकि वो कोसी के किनारे हैं, उन ज़मीन को से गरीबों को हटा करके वहाँ कुछ रिजॉर्ट बनाने हैं, रिजॉर्ट बना करके क्योंकि कॉर्बेट नेशनल पार्क का इलाका है, तो इस तरह की पूरे पूरे कवायद तमाम जगह हो रही है। बिंदु खत्ता का सवाल है, बिंदु खत्ता में भी लोग दशकों से रह रहे हैं, जंगलों में रह रहे हैं। और आप देखिए वन गुजर जो रह रहे हैं, वन गुजरों के जंगलों में रहने का रिकॉर्ड तो अंग्रेजों के टाइम का है। ब्रिटिश पीरियड से तमाम जो गजेटियर हैं, वॉल्टन है, एटकिंसन है, उस गजेटियर्स में जिक्र है इस बात का कि तराई के जंगलों में वन गुजर रहते हैं, लेकिन उनको भी हटाने की कोशिश हो रही है। तो हाँ, असल में ये ज़मीन है, इस ज़मीन को बड़े पूंजीपतियों को कैसे दिया जाए, क्योंकि हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ रामदेव जैसे लोगों बिल्कुल मिल जाए।
हर तरह से जो हाशिए के समुदाय हैं उनको परेशान किया जा रहा है। वही जैसा सवाल मेरा शुरू हुआ था कि रामदेव जैसे लोगों को एक नहीं तो दूसरे लोग मिल जाएंगे। इस्लाम साहब, मुझे बताइए कि एक ज़माने से आप यहाँ रहते आए हैं, एक तरह से मैं जब यहाँ आ रही थी मैंने कई लोगों से बातचीत करने की कोशिश की और सभी ने नाम दिया कि अगर आप इस्लाम साहब तक पहुँचें तो वो आपको समझा पाएंगे कि किस तरह से इस पूरे मुद्दे को देखा जाए। आप मुझे ये बताइए कि ये जो एक कंपेटिटिव कम्युनलिज्म या जो सांप्रदायिकता की पूरी प्रतिस्पर्धा चल गई है कि भाई नरेंद्र मोदी के बाद कौन बड़ा हिंदू हृदय सम्राट बनेगा, योगी आदित्यनाथ होंगे, हिमंत बिस्वा शर्मा होंगे या अभी धामी टॉप पे चल रहे हैं, तो ये जिस तरह की बयानबाजियां कर रहे हैं, इससे जो आपका राज्य है उसका जो एक बेसिक कैरेक्टर, बेसिक नेचर है, क्या इस चुनाव में उसका नतीजा देखने को मिलेगा कि वो बदल रहा है?
देखिए, जहाँ तक कि इस चुनाव और चुनाव में बदलने की बात है वो तो आने वाला परिणाम बताएगा, लेकिन इस प्रदेश का मूड ऐसा नहीं है। पहली बात तो ये समझना चाहिए कि यहाँ मुसलमान जो हैं तेरहवीं शताब्दी से रह रहे हैं। आपको मैं याद दिलाना चाहूँगा कि कलियर शरीफ जो साबिर पाक की दरगाह है, अलाउद्दीन साबिर पाक जो बाबा फरीद के भांजे हैं, उनकी दरगाह कलियर में है जो हरिद्वार के पास है, और उनकी दरगाह तेरह सौ सब कुछ से यहाँ पर मौजूद है। और,
बोलते रहिए।
और तभी और तभी से यहाँ यहाँ का संबंध जो है, यहाँ के प्रदेश का संबंध जो है मुसलमानों के साथ है। इसके अलावा जो यहाँ के जितने भी पहाड़ी राजा थे, जिनको उस टाइम पर पहाड़ी राजा बोला करते थे, वो साल में एक बार नजराने के लिए दरबार में दिल्ली सल्तनत में जाया करते थे, चाहे वो सल्तनत का टाइम हो या मुग़ल पीरियड हो। जब जाया करते थे तो अपने साथ बहुत लोगों को जा ले आया करते थे और बहुत लोगों को वहाँ से ले लाया करते थे। इसीलिए जो अल्मोड़ा का नियाज़गंज है वो मुग़ल पीरियड में बना है। मुग़ल जो मोहल्ला है नियाज़गंज का, बड़ा मशहूर मोहल्ला अल्मोड़ा का, वो मुग़ल पीरियड का बना हुआ है। यहाँ पर जो लगातार आने के जो मुसलमानों के प्रमाण हैं वो बहुत पुराने हैं।
यानी उनको बाहरी कह के जो भगाया जा रहा है।
हाँ, मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ कुमाऊँ में ही करीब सौ गांव ऐसे हैं जहाँ पर मुस्लिम रहते हैं।
जी।
खुद मेरे जो दादा की जो शादी 1920 में हुई होगी वो एकदम घोर पहाड़ी गांव में एक हुई थी, यानी कांडा के पास एक गांव है, सानी उडियार नाम का गांव है, वहाँ पर शादी हुई, वो पैदल गए होंगे। तो यहाँ पर ये कहना कि ये बाहरी आए हैं तो ये कहना कतई गलत है। फिर दूसरी बात ये है कि यहाँ पर जितना अपर कास्ट बहुसंख्यक वर्ग है वो भी बाहर से आया है। वो नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं शताब्दी में महाराष्ट्र से, गुजरात से, मध्य प्रदेश से जितने अपर कास्ट ब्राह्मण हैं और आपका अपर कास्ट ठाकुर हैं, उनकी क्लान जो है वो इन प्रदेशों से या फिर यूपी के प्लेन्स के एरिया से हैं। ये मूल रूप से ये खस, यानी ये जो प्रदेश है मूल रूप से जो मंगोलाइट जो दलित वर्ग है उसका ये गांव है, ये उसका इलाका था, और यहाँ पर लोग बाहर से आके बसते गए और यहाँ पर ये बनता गया। हल्द्वानी की बात करें तो हल्द्वानी में जो बसासत है वो डेढ़ सौ साल करीब पुरानी है, और यहाँ पर जो मुस्लिम आए वो अंग्रेज़ पीरियड में जो सप्लाई लाइन थी और जो मार्केट का सिस्टम था, उस वजह से यहाँ पर अब बसे, वो सामान लाते थे, सामान बेचते थे। एक बार्टर सिस्टम भी था और यहाँ का जो प्रोडक्ट था वो बाहर ले आते थे। तो एक बहुत अच्छा सिस्टम चला आ रहा था। अभी आप यहाँ तराई के गाँव में देखेंगे तो यहाँ के जो बंजारे, विशेष रूप से जो बनभूलपुरा में रहते हैं, उनके संबंध पहाड़ के इंटीरियर इलाके में भी हैं, उनके गाँव में संबंध हैं, उनके रिश्ते हैं अभी भी। और वहाँ से वो सामान लाते थे और बिल्कुल ईमानदारी के साथ, बहुत ईमानदारी के साथ वो काम करते थे और इसीलिए उनकी रिपुटेशन थी।
और इसीलिए अब कहा जा रहा है कि ज़मीन भी इलीगल है, लोग भी इलीगल हैं।
तो ये जो नैरेटिव है, ये नैरेटिव जो सत्ता पार्टी है उसका प्री नैरेटिव है। ये जहाँ भी काम करते हैं वो यही इसी नैरेटिव से स्टार्ट करके करते हैं कि ये लोग बाहरी हैं या बाहर से आए हैं। तो ये कतई गलत बात कतई गलत बात है। मैं ये बताना चाहूँगा कि बनभूलपुरा में जो आ, रहने वाले जो जो अब्दुल मलिक जिसके बारे में मास्टरमाइंड बताया जाता है, उसी के परिवार के एक सदस्य सज्जन, एक सदस्य हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं। इसी उसी को उन्हीं के अंकल हैं, जो अब्दुल मलिक के उसके अंकल हैं जो हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं। तो ये कहना कि ये बाहरी हैं, यहाँ पर बस गए हैं, इलीगल हैं, ऐसा तो करीब करीब पूरे उत्तराखंड में है। अगर आप देखें तो जितनी भी लीज लैंड है जो अंग्रेज़ों के टाइम पर कन्वर्ट हुई, उस पर पूरी बस्तियाँ बसी हुई हैं। हल्द्वानी की पूरी बस्तियाँ बसी हुई हैं, लालकुआं बसा हुआ है, देहरादून, लाखों एकड़ ज़मीन जो है वो लीज़ पे है और जिसको रेगुलर करने के बारे में बार बार सरकार कहती है।
समय थोड़ा सा कम है। KK Bohra जी, मुझे बताइए अब इस चुनाव में क्या आप देख रहे हैं? ये माइक ले लीजिए। मुझे बताइए किस तरह की तस्वीर उभरते हुए आप देख रहे हैं? क्या ऑपोजिशन के लिए कोई उम्मीद है या आपको लगता है कि वही 2014 से जो ट्रेंड चल रहा है वो बना रहेगा?
जी, इस चुनाव में हम लोग पा रहे हैं कि लोग बेरोज़गारी के सवाल को बड़े अच्छे से उठा रहे हैं और उस पर अपनी राय कायम कर रहे हैं। और उत्तराखंड में जो लोग रोज़गार में लगे हुए हैं उनका एक बड़ा हिस्सा सरकारी ठेके में है, सरकारी नौकरियों में है और वो उत्तराखंड के लिए एक आधार की भूमिका रखता है। उसके अलावा इंडस्ट्री का इलाका है, उसके अलावा महिला कामगारों का बहुत बड़ा इलाका है जो उत्तराखंड के अंदर बहुत कम वेतन में काम कर रहे हैं। तो ये तमाम हिस्से पूरी तरीके से उन सवालों को अपने उठा रहे हैं कि रोज़गार का सवाल, जो रोज़गार हमें मिला हुआ है उसकी सुरक्षा है कि नहीं है। और इसी तौर पर हम लोग पाते हैं कि लोगों के पास ये सवाल बन रहे हैं। जिस तरीके से सरकार ने, केंद्र सरकार ने अग्निवीर योजना को लाया, उसने यहाँ के नौजवानों के सपनों को तोड़ा और उसके बाद उन हिस्से में भी जो एक रोज़गार में भी थे और ऐसा रोज़गार है कि वो कभी भी बेरोज़गार हो जाए, जिसके लिए उन्होंने अपना गांव छोड़ा, पहाड़ छोड़े, उसके बाद वो रोज़गार को भी उनके लिए सर्वाइव करने की स्थिति में नहीं है। ये महंगाई की वजह से ऐसा हुआ, सरकार की नीतियों की वजह से ऐसा हुआ और निश्चित तौर पर ये सारे सवाल इस चुनाव में दिखाई दे रहे हैं और लोग इन पर वोट करने के लिए तैयार हैं। और ये भी दिख रहा है कि लोगों की इस चेतना को कम करने के लिए BJP ने जिस तरीके से इसको अपना एक प्रयोग बनाने की, प्रयोगशाला बनाने की कोशिश की है, उस सब के बावजूद लोगों के बीच में सवाल है कि जो अतिक्रमण के नाम पर जो भी उजाड़े गए वो सारे के सारे लोग गरीब थे।
क्या आपको लगता है कि अतिक्रमण सबसे बड़ा मुद्दा बन रहा है स्टेट का? क्योंकि लोकसभा चुनाव में ये देखा गया है कि स्थानीय मुद्दे इतना ज़्यादा गिनती में नहीं आते जितना राष्ट्रीय मुद्दे हैं। राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो BJP ऐसा लगता है कि नैरेटिव लूज़ कर रही है, चाहे वो इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ा हुआ मुद्दा हो। अभी देखिए आप, एक सीएसडीएस का सर्वे हुआ जिसमें लोगों ने कहा उनके लिए बेरोज़गारी और महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है, लेकिन उसके बावजूद भी लगातार 400 पार की जो गाने गाए जा रहे हैं। उत्तराखंड में क्या आपको राष्ट्रीय मुद्दे ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं या स्थानीय?
जी, दोनों ही मुद्दे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और ये सही बात है केजरीवाल साहब की गिरफ्तारी हुई, इलेक्ट्रोल बॉन्ड का जो खुलासा हुआ और उसके बाद कांग्रेस के जो खाते जिस तरीके से फ्रीज किए गए, उस सब के बाद एक यहाँ का जो मध्य वर्ग है जो आम तौर पर BJP के लिए वोट करता था, हमने पाया कि उनके बीच में एक सरकार को लेकर, उसकी अहमन्यता को लेकर, उसकी तानाशाही को लेकर एक नकारात्मक भाव है।
ये विश्वास से कह रहे हैं आप ये बात?
जी, निश्चित तौर पर।
और वो मिडिल क्लास में कह रहे हैं आप?
और और इसीलिए हमने देखा कि अभी इस सीट से, नैनीताल सीट से जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं प्रकाश जोशी, काफ़ी देर में उनका नाम यहाँ पर आया और हमने पाया कि वो अब रेस में पहले नंबर पे आ चुके हैं और ये बड़ी अच्छी बात है।
जी हाँ, क्या आप इस बात से सहमत हैं जिस बात को कह रहे हैं बोरा जी, बहुत संक्षेप में, कि क्या मिडिल क्लास, क्योंकि मिडिल क्लास ज़्यादातर ये माना जाता है और ख़ासकर शहरी मिडिल क्लास के BJP का बिल्कुल एक पका हुआ वोट बैंक है वो, अगर वो बदल रहा है तो बहुत कुछ बदलेगा फिर।
देखिए, जो कम्युनल सवाल हैं वो अभी भी अहम है, मेरा ये कहना है। मैं एक छोटी सी बात बताऊँ, एक बनग्राम है, वहाँ पर आग लग गई, सुंदरखाल, वहाँ पर 25 दुकानें लोगों की जल गई। तो हम लोग वहाँ पर जब गए तो उनमें हम लगातार काम कर रहे हैं बिजली पानी के सवाल को लेके। तो वहाँ के लोग उस, उस गांव के खाली करने के लिए जो भाजपा प्रत्याशी हैं अनिल बलूनी, उन्होंने हाई कोर्ट में पिटीशन लगाई थी कि अतिक्रमण है ये, वहाँ लगभग 2000 वोटर है। और उस गांव के लोग एक लिस्ट बना रहे थे कि हम 25 लोगों की झोपड़ियाँ जल गई हैं और हमें मुआवजा दिया जाए। मैंने कहा ये किसके लिए बना रहे हो? बोले बलूनी जी आ रहे हैं। मैंने कहा बलूनी जी ने तो आपके गांव को हटाने के लिए रिट लगाई है और आप आप तो उनको गाँव में नहीं घुसने देना चाहिए, काले झंडे लगाइए, आप उन्हें क्यों घुसने दे रहे हैं गाँव के अंदर। लेकिन शाम को बलूनी जी आए, उन्होंने उनको माला पहनाई, खुद भाजपा के पट्टे पहने उन लोगों ने, और फिर आ, उनको लगा कि अब आनी भाजपा ही जो है उनको तारणहार है। तो जो वन ग्राम जिनको हटाने की तलवार लगी हुई है, मैं उसका उदाहरण दे रहा हूँ।
वो भी वोट दे रहे हैं। <laughs>
तो इसलिए मतलब ये अलग अलग लोगों की अलग अलग राय है। मेरा यह मानना है कि अभी भी हमारे समाज के अंदर जो मुस्लिमों के खिलाफ जो नफरत है वो कम होने की जगह लगातार बढ़ रही है।
लास्ट कमेंट मैं आपसे लेना चाहती हूँ, आप कितना सहमत हैं इन दोनों से?
नहीं, ये महत्वपूर्ण बात है जो बोरा जी ने भी बात कही है कि लोगों का मन बदल तो रहा है, मतलब 2009 और 2014 वाली परिस्थितियां तो इस बार नहीं है। लोगों का मन बदल रहा है और आ, हम शहरी युवा मतदाता के बीच में भी देख रहे हैं कि वो भी अब आ, वैसे नहीं है कि वो कुछ सोच नहीं रहा है, क्योंकि उसके सामने ख़ास तौर से उत्तराखंड में जो पेपर लीक और जो तमाम तरह की परीक्षाएं शुरू तो शुरुआत तो हुई लेकिन अपने परिणाम तक नहीं पहुंची, उसको लेकर युवाओं के मन में गुस्सा है। तो शहरी युवाओं के मन,
लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी चूंकि वही काउंटर कर रही है, ऑपोजिशन पार्टी है, क्या वो एक ऑल्टरनेटिव के तौर पर उभर रही है या सिर्फ ये गुस्सा गुस्सा रहेगा फिर जाके वोट दे आएंगे लोग?
हाँ, हम देख रहे हैं कि कांग्रेस यहाँ नैनीताल उधम सिंह लोकसभा में ख़ास तौर से इस प्रश्न को बड़ी मुखरता से उठा रही है, लोगों के बीच में इस बात को रख रही है और अग्निवीर का प्रश्न भी बड़ी बड़ी मुखरता से लोगों के बीच में आ रहा है और जनता भी इसमें रिस्पॉन्ड कर रही है। बाकी देखते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का। तो साफ तौर पर कम से कम कुछ आपको ये अंदाज़ा हुआ होगा कि एक छोटा सा स्टेट लेकिन बहुत महत्वपूर्ण राज्य उत्तराखंड में कहूँगी, देश की नब्ज़ टटोलने के लिए भी कभी-कभी छोटे इलाकों में जाकर देखना ज़रूरी होता है, ख़ासकर चूँकि राजनीति के पूरा जो नक्शा है उस पर बहुत ज़्यादा प्रभावी रूप से नज़र नहीं आते कि आखिर जो उत्तराखंड की जनता है वो किस तरह से किन मुद्दों पर और किस तरह से किसको वोट दे रही है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।